अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ अरीशा। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो है हैंड एंड फीट क्रीम पे और ये ब्यूटी वायलेट की हैंड एंड फीट क्रीम है। पैकेजिंग इसकी खूबसूरत है और ये क्रीम पंप पैकेजिंग में है और यहाँ पे इसका बिफ़ोर एंड आफ्टर दिखाया है। मैजिकली इंस्टेंट whitening इफ़ेक्ट्स और इसमें shea butter and olive oil के एक्सट्रैक्ट्स हैं और इंग्रेडिएंट्स इसके मेंशन नहीं किए गए। और यहाँ पे है जी रिज़ल्ट इन सेवन डेज़ और यहाँ भी बिफ़ोर एंड आफ्टर दिखाया है कि सात दिन में आपको इस क्रीम से ऐसे रिज़ल्ट मिलेंगे। लेकिन सात दिन में इस क्रीम से ऐसे रिज़ल्ट बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे, लेकिन सात दिन में इस क्रीम से whitening आ जाती है और इस क्रीम का टेक्सचर थिक है, वाइट कलर में ये क्रीम है। फ्रेगरेंस इसकी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है और जब इस क्रीम को लगाते हैं तो वाकई में whitening इफ़ेक्ट आता है, शाइन आ जाती है। और जब इस क्रीम को लगाते हैं तो ग्रीसी फील होती है, लेकिन एक से दो मिनट में कम्प्लीटली ऑब्ज़र्व हो जाती है और साथ में ये whitening इफ़ेक्ट भी ख़त्म हो जाता है। मुझे ये क्रीम कैसी लगी है? मुझे ये एक फार्मूला क्रीम ही लगी है। जिस तरह फार्मूला क्रीम से पाँच से सात दिन में whitening आ जाती है, इसी तरह इस क्रीम से सात दिन में whitening आ जाती है। फ़र्क सिर्फ इतना है, ये क्रीम थोड़ी सी एक्सपेंसिव है, इसके प्राइस 600 है और जो दूसरी फार्मूला क्रीम्स होती है वो दो सौ ढाई सौ रुपये में मिल जाती है। और ये क्रीम डेली यूज़ के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, स्किन को बहुत ज़्यादा ड्राई कर देती है। लेकिन अगर आपने ये क्रीम whitening के लिए यूज़ करनी है तो हफ़्ते में सिर्फ़ इसे दो दफ़ा यूज़ करें, वरना यूज़ ना करें। और अगर आप इस क्रीम को डेली यूज़ करते हो तो ये क्रीम आपकी एक महीना चलेगी। और मैंने इस क्रीम को सिर्फ़ पाँच दिन यूज़ किया है, इसने मेरी स्किन को बहुत ज़्यादा ड्राई कर दिया था, जिसकी वजह से मुझे ये क्रीम बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और मैं दोबारा इस क्रीम को परचेज़ नहीं करूँगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। अल्लाह हाफिज़।